मोर देन 1700 पॉइंट्स का फॉल bank Nifty में कंटिन्यूस डाउन ट्रेंड देखा हमने फ्राइडे को। इन डेप्थ एनालिसिस मिलने वाला है, हाई क्वालिटी रिसर्च आपको खुद दिखाई देगा, तो बहुत ही जबरदस्त वीडियो होने वाली है। Welcome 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 guys, welcome back to your own channel option guide. तो स्वागत है आपका एक और शानदार डेली मार्केट वीडियो में। आज की वीडियो वीकेंड स्पेशल है। निफ्टी का एनालिसिस ऑलरेडी हम आपको दे चुके हैं, वो वीडियो नहीं देखी तो जरूर जाके देख लें। इस वीडियो में हम bank Nifty का डिटेल एनालिसिस करेंगे। फ्राइडे को तो हमने बहुत ही बड़ा फॉल देखा था bank Nifty में, मोर देन 4% का। तो क्या ऐसे ये डाउन ट्रेंड कंटिन्यू रहेगा या मार्केट के पास कुछ सपोर्ट लेवल्स हैं? इस वीडियो में हम आपको एक या दो नहीं तीन तीन डाउन ट्रेंड के इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल्स बताएंगे जो bank Nifty में अभी भी इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, और अपसाइड मार्केट को क्या लेवल्स ब्रेक करने पड़ेंगे अप ट्रेंड जाने के लिए, वो भी डिटेल में आपको बताएंगे। जानेंगे पूरा डिटेल एनालिसिस। लेकिन सबसे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं या आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब जरूर कर लें, हमें भी मोटिवेशन मिलती है ताकि आपके लिए ऐसे ही और परफेक्ट एनालिसिस आगे भी लाते रहे। आपको इस वीडियो में मजा आने वाला है, बहुत ही बढ़िया वीडियो होने वाली है। बहुत इंपॉर्टेंट लेवल्स आपको लॉजिक के साथ समझाए जाएंगे। हम आपको सिर्फ रैंडम चीजें नहीं बताते, हर चीज के बीच लॉजिक के साथ आपको समझाते हैं क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं, कैसे आप अपना ट्रेडिंग सेटअप बना सकते हैं, इंट्राडे लेवल्स भी, पोजिशनली भी। तो बहुत ही शानदार वीडियो होने वाली है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें एंड इतनी एफर्ट्स के लिए एक लाइक तो बनता है, तो लाइक भी जरूर कर दें। चलिए एनालिसिस पार्ट पे आते हैं। bank Nifty का डिटेल एनालिसिस करेंगे चार्ट्स पे। आज स्टार्ट करेंगे लॉन्गर टाइम फ्रेम से, फिर हम चलेंगे लेटर ऑन में इंट्राडे लेवल्स पे और इंट्राडे मूव्स के ऊपर। सबसे पहले इंपॉर्टेंट लेवल्स की ही बात करेंगे, बाद में देखेंगे इंट्राडे लेवल्स। तो ये देखिए, ये हमारा bank Nifty का चार्ट है। अगर आपने हमारी प्रीवियस वीडियोस देखी हैं तो ये ट्रेंड लाइन वो थी जिसके अकॉर्डिंग हमने एक अपर रेजिस्टेंस निकाली थी, मैक्सिमम एक लेवल निकाला था bank Nifty का जहां तक मार्केट जा सकती है, जहां तक ये अप ट्रेंड जा सकता है। तब मार्केट ऑलमोस्ट 35,000 के पास थी और हमने वहां से काफी अच्छा अप मूव भी देखा था। मार्केट ने ऑलमोस्ट हाई लगाया था 37,800 का और ये लेवल था 38,100। लेकिन आज हम इस लेवल की बात नहीं करने वाले। अभी जो इमीडिएट इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं, जो मैं आपको बता रहा हूँ कि तीन इंपॉर्टेंट सपोर्ट है bank Nifty के पास, उनकी हम अभी चार्ट पे बात करने वाले हैं। तो एक बार जूम कर लेते हैं चार्ट को और आपको विद लॉजिक सारे लेवल्स समझाते हैं। ये आपको यहाँ तीन ट्रेंड लाइन दिख रही होंगी, ठीक है, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। हर ट्रेंड लाइन पे मार्केट ने सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लिए। अपर ट्रेंड लाइन देखेंगे, ये ट्रेंड लाइन कब से ड्रॉ की गई है, ये जो हमने एक सडन क्रैश देखा था मार्केट में, उसके बाद जब मार्केट में रिकवरी आने लगी थी, तो ये उस डाटा के अकॉर्डिंग, उस चार्ट पैटर्न के अकॉर्डिंग हमने आपके लिए ट्रेंड लाइन ड्रॉ की है। तो आप ऑलमोस्ट कह सकते हैं कि इस ट्रेंड लाइन में हमने अप्रैल 2020 से ये ट्रेंड लाइंस ड्रॉ की है, most of the trend lines. अब आप सबसे पहले अपर ट्रेंड लाइन देखेंगे तो मार्केट में जब भी बाउंसेस देखे हमने, तो मार्केट ने इस ट्रेंड लाइन पे रेजिस्टेंस ली थी। प्रीवियसली आप देखेंगे मार्केट ने बहुत बार यहाँ पे रेजिस्टेंस दी है। मैंने आपके लिए आपको समझने में इजी हो इसलिए आपके लिए मार्क भी किया है। आप फर्स्ट ट्रेंड लाइन को देखिए, मल्टीपल टाइम्स यहाँ पे मार्केट ने रेजिस्टेंस लिए, बहुत टाइम मार्केट ने स्ट्रगल किया था यहाँ पे। फाइनली फेब में मार्केट ने जाके इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक किया। अब ब्रेक करने के बाद अपर लेवल्स तो हमने देखा कि मार्केट ने एक बहुत सडन अप मूव दिया, इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक किया तो एक अप मूव एक्सपेक्टेड भी था और एक बहुत सडन अप मूव हमने देखा भी। ऑलमोस्ट मोर देन 4000 पॉइंट की रैली आई मार्केट में जब इस ट्रेंड लाइन को हमने ब्रेक किया। लेकिन अब क्या हो रहा है, अब मार्केट में आ रही है करेक्शन और दोबारा मार्केट को ये ट्रेंड लाइन अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रही है, अपनी तरफ पुल कर रही है। और अगर आप देखेंगे तो ऑलमोस्ट हम इस ट्रेंड लाइन के पास आ चुके हैं। तो जो हमारा फर्स्ट इंपॉर्टेंट मेजर सपोर्ट निकल के आ रहा है वो इसी ट्रेंड लाइन के अकॉर्डिंग आ रहा है और वो एग्जैक्ट लेवल है 34,600 में। फर्स्ट इमीडिएट मेजर सपोर्ट है मार्केट में 34,600 लेवल आपको याद रखना है। ये देखिए मैंने आपके लिए लेवल्स मेंशन भी किए हैं। तो फर्स्ट इमीडिएट हमारा सपोर्ट लेवल है 34,600। अगर आपको याद हो जैन में भी हमें एक सडन फॉल देखने को मिला था ऑलमोस्ट 32,700 लेवल से और हमने ऑलमोस्ट 30,000 लेवल के बिलो आ गए थे। तो वो उस टाइम भी हमने इसी ट्रेंड लाइन पे रेजिस्टेंस लेके एक फॉल देखा था, इतना सडन फॉल 3000 पॉइंट्स का बिफोर जो बजट हमने फॉल देखा था। फाइनली बजट के बाद हमने इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक किया और अपर लेवल से देखे हमने काफी अच्छी रैली देखी। लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है कि इस ट्रेंड लाइन ने प्रीवियसली बहुत बार वर्क किया है, तो अब इसके अकॉर्डिंग इमीडिएट सपोर्ट के पास ही खड़े हैं हम। 34,600 हमारा इमीडिएट इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है। ब्रेक हो सकता है, ऐसा नहीं है कि ब्रेक नहीं हो सकता, प्रीवियसली भी ब्रेक किया तो एक अच्छी रैली आई थी, ब्रेक हो सकता है तो उसके बाद लोअर सपोर्ट कहाँ मिलेगा वो इंपॉर्टेंट लेवल्स भी हम आपको इस ट्रेंड लाइन के थ्रू बताएंगे। डेली चार्ट है हमारा, फर्स्टली देखिए डेली टाइम फ्रेम पे एनालिसिस कर रहे हैं तो छोटे टाइम फ्रेम पे नहीं हो रहा है, तो पूरे वीक का एनालिसिस आपको मिलने वाला है इस वीडियो में। नेक्स्ट सपोर्ट कहाँ आ रहा है, अगर इस लेवल को ब्रेक कर देते हैं तो मार्केट में क्या होगा। देखिए अब हम बात करते हैं ये मिड ट्रेंड लाइन की। अब ये जो मिड वाली ट्रेंड लाइन है ना, ये क्यों इंपॉर्टेंट है, तीन ट्रेंड लाइन की क्या रिक्वायरमेंट है। हमने जो सडन फॉल देखा था, जो सडन क्रैश देखा था, ठीक है, उसके बाद मार्केट ने कहाँ सपोर्ट लिया था, वहां से ये ट्रेंड लाइन शुरू हो रही है, जो मिड वाली हमारी ट्रेंड लाइन है। एग्जैक्टली इसका फर्स्ट लेवल आप देखेंगे तो ये वही लेवल है जहां पे bank nifty ने अपना लो बनाया था जब एक सडन क्रैश हमें देखने को मिला था मार्च में। तो उस टाइम से ये स्टार्ट हो रही है ट्रेंड लाइन। फर्स्ट टाइम हमने वहां पे सपोर्ट लिया था, उसके बाद भी आप देखिए मल्टीपल टाइम्स ये जो अपर ट्रेंड लाइन है, जब यहाँ से हमें फॉल देखने को मिला, ये रेजिस्टेंस का वर्क कर रही है, तो सपोर्ट हमें इसे मिड ट्रेंड लाइन पे मल्टीपल टाइम मिला है। यहाँ पे भी मार्केट को इसने सपोर्ट दिया था, यहाँ पे भी मार्केट को इसने सपोर्ट दिया था।
एक बार फिर से मार्केट ने दिसंबर में इस ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट लिया था, तो मल्टीपल टाइम इस ट्रेंड लाइन पे भी मार्केट ने सपोर्ट लिया है। अगर हम इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर देते हैं तो फिर से एक्सपेक्टेड है कि हमें नेक्स्ट सपोर्ट मिड वाली ट्रेंड लाइन पे मिलने वाला है, और उसका लेवल क्या है? उसका लेवल है 32,950। तो सेकंड इंपॉर्टेंट लेवल आ गया आपका 32,950। एंड फाइनली जो हमारी सबसे लोअर ट्रेंड लाइन है, जहां मैक्सिमम हमें फॉल आते हुए देखा है, जब अपर लेवल से आए हम, जब फॉल आया है, इस ट्रेंड लाइन ने भी मल्टीपल टाइम मार्केट को बहुत अच्छे से सपोर्ट दिया है, आप देखिए। और जब इसे ब्रेक किया था तो इसने एज अ रेजिस्टेंस का भी वर्क किया, तो डबल कंफर्मेशन दे रही है trend line, both as a support का वर्क भी किया है एंड एज अ रेजिस्टेंस का भी वर्क किया है। अभी जो मैंने आपको रिसेंट फॉल बताया था, जो हमें बजट से पहले देखने को मिला था मोर देन 3000 पॉइंट्स का, तो अब भी मार्केट ने एग्जैक्टली इसी ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट लिया था। तो अगर हम इस मिड ट्रेंड लाइन को ब्रेक करेंगे तो नेक्स्ट सपोर्ट हमें इस ट्रेंड लाइन पे मिलने वाला है। तो हमें मैक्सिमम सपोर्ट अब जो दिख रहा है वो हमारा थर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट होगा मार्केट में 31,700। तो ये तीनों हमारे bank Nifty के इंपॉर्टेंट पोजिशनल सपोर्ट लेवल्स हैं। अभी फर्स्ट इमीडिएट सपोर्ट लेवल के बहुत ज्यादा पास है, मार्केट ऑलमोस्ट 34,800 के पास क्लोज हुआ है, तो बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है फर्स्ट लेवल से, ओनली 200 पॉइंट्स है। अगर ये लेवल ब्रेक हुआ तो next support more than 1600 points down है, और ये ब्रेक हुआ तो मोर देन 1200 पॉइंट्स डाउन हमारा नेक्स्ट सपोर्ट है। आप ये चीज देखिए कि ये मैं आपको सिर्फ इस ट्रेंड लाइन के अकॉर्डिंग लेवल नहीं है, ये, ये मल्टीपल रिसर्च के थ्रू ट्रेंड लाइंस मैंने बनाई है। यहाँ पे मैं आपको सिर्फ ये ट्रेंड लाइन दिखा रहा हूँ ताकि आपके लिए ज्यादा चीजें कॉम्प्लेक्स नहीं हो जाए। अगर मैं फॉर एग्जांपल आपको समझाना चाहूँ तो 31,700 जो लेवल है, अगर आप यहाँ देखेंगे, यहाँ से हमारा क्रैश स्टार्ट हुआ था, ये लेवल ऑलमोस्ट 31,700 लेवल है ये यहाँ पे, और प्रीवियसली भी 31,700 के पास हमने मल्टीपल टाइम रेजिस्टेंस लेते हुए देखा है मार्केट को। तो सारे लेवल्स बहुत रिसर्च के बाद आपके साथ शेयर किए जा रहे हैं, तो जरूर इन इंपॉर्टेंट लेवल्स को याद रखें। पोजिशनली ट्रेड्स के लिए आपकी बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे और बहुत ज्यादा रिसर्च के बाद आपके साथ ये शेयर कर रहे हैं। इंपॉर्टेंट लेवल्स है सारे, जरूर उनको याद रखें। First important support bank Nifty में 34,600, next important 34,950 and finally most important level 31,700, क्योंकि अगर ये ब्रेक हुआ bank Nifty में बहुत ही बड़ा फॉल आ सकता है। वहां पे इमीडिएट मार्केट के पास कोई सपोर्ट हमें नहीं दिख रहा है 31,700 के बाद। जब तक नहीं आता है तब तो आपको इन लेवल्स के अकॉर्डिंग अपने पोजिशनल ट्रेड्स करने हैं और इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं। अगर आप स्ट्रेटजीज पे वर्क करते हैं तो इन लेवल्स के अकॉर्डिंग अपनी स्ट्रेटजीज भी आप बना सकते हैं। जरूर चार्ट्स पे मार्क कर लें, इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं। तो ये पोजिशनल लेवल्स की बात होगी। अब चलते हैं इंट्राडे चार्ट्स पे और वहां देखें इंट्राडे क्या लेवल्स हैं और कहाँ पे मार्केट को सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस देखने को मिल सकती है। अप ट्रेंड जाने के लिए भी क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स है वो भी आपको बताएंगे। अगर फ्राइडे की मार्केट देखेंगे तो एक गैप डाउन ओपनिंग देखी और उसके बाद एक कंटिन्यूअस डाउन ट्रेंड देखा। इंपॉर्टेंट लेवल क्या था? प्रीवियसली भी अगर आप हमारी वीडियो देखते हैं तो आपको बताया था कि इंपॉर्टेंट लेवल क्या है जिसके ब्रेकआउट के बाद मार्केट अप ट्रेंड जाएगा। प्रीवियसली हमने एक बहुत अच्छा बाउंस भी देखा उसके बाद 35,700 लेवल, ये आपको याद रखना है कि मार्केट को इस लेवल को ब्रेक करना पड़ेगा अगर मार्केट को दोबारा अप ट्रेंड में जाना है। और इसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट लेवल आएगा वो आएगा 36,500। उसी के पास हमारी एक्सपायरी वाले दिन क्लोजिंग हुई थी और तभी मैंने आपको बताया था कि हम इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे क्लोज हुए हैं। अगर ये ब्रेक हुआ तो एक बहुत अच्छा फॉल आ सकता है। गैप डाउन के साथ हमने उसे ब्रेक भी किया और एक कंटिन्यूस डाउनफॉल भी देखा। तो इंपॉर्टेंट लेवल अपसाइड के लिए दो हमारे पास क्या है, डाउन साइड के लिए मैंने आपको इंपॉर्टेंट सपोर्ट ऑलरेडी बता दिए दूसरे लॉन्गर टाइम फ्रेम के चार्ट पे। अपसाइड के लिए दो इंपॉर्टेंट लेवल्स क्या है, firstly 35,700 and second most important level है 36,500। थर्सडे को उस सपोर्ट पे हम क्लोज हुए थे, लेकिन फ्राइडे को हमने उसे ब्रेक किया और उसके बाद तो आपने देखा ही मार्केट का क्या हाल हुआ। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट दो अपर साइड आपको लेवल्स पता लग गए। अब इंट्राडे लेवल्स की बात करते हैं कि इंट्राडे क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स है और कैसी मार्केट हमें देखने को मिल सकती है। ओवरऑल मार्केट डाउन ट्रेंड में है, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन बाउंसेस भी आ सकते हैं मार्केट में और बाउंसेस के लिए रेजिस्टेंस क्या है इमीडिएट, उनकी बात कर लेते हैं। मार्केट की क्लोजिंग ऑलमोस्ट 34,800 पे आई है, तो फर्स्ट इमीडिएट रेजिस्टेंस है मार्केट में 35,000, नेक्स्ट रेजिस्टेंस आता है 35,350 एंड उसके बाद जो अभी मैंने आपको अप ट्रेंड के लिए एक इंपॉर्टेंट लेवल बताया 35,700। तो ये तीनों हमारे इमीडिएट रेजिस्टेंस लेवल है। फिर से एक बार बता देता हूँ, इंट्राडे के लिए ये लेवल्स हैं, पोजिशनली मैंने आपको सेपरेट लेवल्स बताए, इंट्राडे के लिए आप इन्हें यूज करते हैं। स्पेसिफिकली मंडे के लिए आपको ये लेवल याद रखने हैं और इनके अकॉर्डिंग आप अपने ट्रेड बना सकते हैं स्पेसिफिकली मंडे के लिए। तीन इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस क्या, firstly 35,000, 35,350 and finally 35,700, तीनों इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। सपोर्ट कहाँ देखने को मिल रहा है, 35,800, मल्टीपल टाइम्स हमने फ्राइडे को भी मार्केट यहाँ पे सपोर्ट लेती हुई देखी थी, तो 35,800 फर्स्ट इंपॉर्टेंट इमीडिएट सपोर्ट है। उसके बाद आता है 35,600, जो मैंने आपको लॉन्गर टाइम फ्रेम पे भी बताया। प्रीवियसली हमारा ये लेवल नहीं था क्योंकि लेकिन ट्रेंड लाइन के अकॉर्डिंग ये लेवल शिफ्ट हो चुका है। पहले ये लेवल था 34,450 पे, लेकिन ट्रेंड लाइन अगर आप देखेंगे तो अपवर्ड स्लोपिंग है, तो उसमें ये लेवल थोड़ा शिफ्ट हो चुका है 150 पॉइंट। तो अभी हमारी रेजिस्टेंस आ रही है अपर ट्रेंड लाइन के अकॉर्डिंग हमारी रेजिस्टेंस आ रही है, इसलिए मैंने ये आपके लिए न्यू लेवल मार्क किया है 34,600 नेक्स्ट इमीडिएट सपोर्ट होगा और उसके बाद 34,450। ये तीनों हमारे सपोर्ट लेवल्स हैं। 34,800, 34,600 एंड 34,450 आपको जो ज़रूर याद रखने हैं। ये था फ्रेंड डिटेल एनालिसिस। होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। कोई भी क्वेरी है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं bank nifty के एनालिसिस से रिलेटेड, या फिर आप कोई स्टॉक कैरी कर रहे हैं, कोई पोजीशन कैरी कर रहे हैं, उसके रिलेटेड भी आप क्वेरी कर सकते हैं। तो होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। बहुत रिसर्च के बाद आपके लिए एनालिसिस लाते हैं, तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करते हुए जाएं। आज की वीडियो में इतना ही। होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.